दोस्तों कर आप भी महंदर सिंग धोनी सुबमेंगिल और रासित खान को बेहतरीन खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिएगा भरे मैदान में पकड़ी गई महंदर सिंग धोनी की बेमानी आग बबूला हुए गुजराता टाइटन्स के कप्तान और गुजराता टीम मैनेजमेंट फिर से खिला जाएगा गुजराता टाइटन्स और चिन्ने सुपर किंग के बीच प्ले आपका मुकाबला चेंपियन नहीं बेमान है चिन्ने सुपर किंग की टीम और साथ ही बेमान है चिन्ने सुपर किंग के कप्तान महंदर सिंग धोनी जी हाँ ये मैन ही मैच हारने के बाद गुजराता टाइटन्स के कप्तान हारदिक पांडिया और गुजराता टाइटन्स के फैन ये इलजाम लगा रहे हैं महंदर सिंग धोनी पर गुजरात टाइटन से मुकाबला जीतने के लिए आखिरकार ऐसा क्या किया महंदर सिंग धोनी ने भरे मैदान पर जिसके बाद गुजरात टीम मैनेजमेंट बी सी सी आई से मांग कर रही है कि ये प्लेयाप का मुकाबला फिर से खेला जाएगा ये प्ले आपका मुकाबला और क्या कि आप महंदर सिंग धोनी ने जिसके बाद धोनी पर ये इलजाम लग रहे हैं दिखाएंगे उसका पूरा वीडियो मंगर उससे पहले आप टाटा IPL 2030 में किस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं वीडियो में कॉमेंट करके बताना मत दिखाएंगे इस मुकाबले की संचिप दा हाइलाइट जिससे आप बहतर तरीके से समझ सकेंगे महंदर सिंग धोनी की बैईमानी को साथियों चेन्ने सुपर किंग और गुजराथर टाइटन्स के बीच प्ले आपका ये पहला मुकाबला एहमदाबाद के नरिंदर मोदी स्ट्रेडियम में खेला गया जहां पर गुजराथर टाइटन्स के कप्तान हार्दिक पांडिया ने टांस जीत कर पहले गेद बाजी करने का फैसला किया टांस हार कर पहले बले बाजी करते हो चेन्ने सुपर किंग ने रितुराज गायकवाट के 44 गेदो पर 60 रनों की बहत सब्सक्राइब गुजरात के पहले गेद का प्तन मेहज 22 रनों के निजी स्कोर पर साहा के रूप में हो गई साहा के आउट हो जाने के बाद मैदान पर बले बाजी करने आए हार्दिक पांडिया भी कुछ खास योगदान नहीं दे पाए और मेहज 8 रन बनाकर पविल गुजराता टैटन्स की तरब से बले बाजी करने आए अवं हरपन मौला खिलाड़ी रासित खान जब बले बाजी करने आए उसमें गुजराता टैटन्स का स्कोर था च książ छानवे रनों पर 6 बीकड़ रासित खान ने मैदान पर आने की बाद विجय संकर के साथ मिलकर नबा चौका लगा कर कुल 20 रन ठोक मुकाबला गुजरात टाइटन्स के पच्छ में लाकर खड़ा कर दिया। मैच रेफरी से लेकर गुजरात टाइटन्स का पूरा खेमा हैरान था आखिरकार क्या है पूरा मामला मेहंदर सिंग धोनी ने क्यों मुकाबला इतनी देर तक रोक रखा है। और जब तको मैदान पर वापस नहीं आ जाते तब तक मैच नहीं शुरूओगा क्योंकि धोनी पारी का ठ्राओं बर मतीसा पतिराना से ही कराना चाते थे। अंदता काफी जी तो जहद करने के बाद मतीसा पतिराना जब मैदान पर वापस आए तो महंदर सिंग धोनी ने उन्हें गेदवाजी की जिमेदारी शौपी। अलाकि जब मतीसा पतिराना ड्रेसिंग रोब में थे उस दोरान महंदर सिंग धोनी के पास कई आप्शन थे। और अगले उबर में पंदरा गेदो पर तीस रन बना कर खतरना कंदाज में बलेबाजी करे रासित खान भी आउटो कर पविलियन चले गए। भूम का निभाई क्योंकि आम तोर पर टीटोंटे मुकाबले में किसी भी गेदबाज के ड्रेसिंग रोब में चले जाने के बाद मैच इतनी देर तक नहीं रुपता।